हेलो दोस्तों, आज हम SSC CHSL 2021 जो आपका मई में हुआ था 24 मई को, उसकी nd Shift का पेपर सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैं आपको फर्स्ट और थर्ड शिफ्ट करा चुका हूँ, तो यहाँ पे इन सभी क्वेश्चनों को आपको खुद से करना है। मैंने आपको पहले ही बताया है कि यहाँ पे आपको हिंदी इंग्लिश की कोई ऐसी खास ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि यहाँ पे नंबर्स हैं, ठीक है, और जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे मैं उसे लिख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है मिरर इमेज का है, सभी को पता है, इसमें ऐसा कुछ है नहीं। तो आप देखो मिरर इमेज में आपको पहले ही पता है जो मिरर के पहले सामने होगा उसकी इमेज पहले बनेगी। जैसे मिरर के सामने यहाँ पे डी है तो डी यहाँ पहले बनेगा, ठीक है, बस लेफ्ट राइट हो जाता है। जो आपका मिरर से पहले आपका लेफ्ट में होता है वो मिरर इमेज में राइट में पहुंच जाता है, जो राइट में होता है वो लेफ्ट में पहुंच जाता है। अब देखो यहाँ पे डी को आप देखोगे तो डी यहाँ पे अगर आप देखोगे ये लेफ्ट है, ये राइट है, तो ये राइट है, तो आपको पता है जब मैंने बताया मिरर में ये लेफ्ट में पहुंच जाना चाहिए, तो यानी कि डी आपका यहाँ पे बनेगा। अब ये डी का भी क्या होगा, लेफ्ट राइट होगा, तो ये इस तरीके से यहाँ पे बनना चाहिए, ठीक है। ये मैं आपको बता दूँ, आप देख सकते हैं। और बाकी आप ये देखो मिरर के सामने डी है तो पहले यही बनेगा, तो आपके दो ऑप्शन सीधे सीधे एलिमिनेट हो गए, आपको ऐसे ही करना है। उसके बाद आप एक देखें कि फर्स्ट और सेकेंड ऑप्शन में यहाँ पे आपके टोटल कितने हैं, कितने यहाँ पे अल्फ़ाबेट है, सात अल्फ़ाबेट है, नंबर भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे लास्ट में बी नहीं है, तो इसका मतलब ये भी आंसर नहीं होगा, क्योंकि बी भी होना चाहिए। जितने आपके मिरर के सामने रखें उतने ही आपको मिरर में दिखेंगे, तो ये भी आपका होगा नहीं। आंसर आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। आपको भी ऐसे ही एलिमिनेट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे अंग्रेजी शब्दकोश में इंग्लिश डिक्शनरी में किस तरीके से आएंगे, इनका क्रम आपको बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें कुछ ऐसा नहीं है। तो आप देखो एन ई आपका सभी में है, एन ई जी, ठीक है, एन ई, तो यहाँ पे जी सेवन है, टी यहाँ एन ई जी, ठीक है। वन टू फोर में से आप देखोगे कौन आएगा, जी ए, ए पहले आएगा, आप देख सकते हैं। तो दो से शुरुआत होगी, उसके बाद आपका फोर्थ आएगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, इसमें कुछ ऐसा है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका रिपीटेड सीरीज का क्वेश्चन है, ठीक है। इससे पहले भी मैं आपको रिपीटेड सीरीज के कई सारे क्वेश्चन करा चुका हूँ। तो यहाँ पे आप देखें कैसे करेंगे, या तो आप यहाँ से ऑप्शन से पुट कर लें, ठीक है, पहला ऑप्शन को यहाँ पे पुट करें, फिर देखें कि क्या सीरीज रिपीट हो रही है, या आप ऐसा करें टोटल गिन लें, टोटल यहाँ पे ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी है तो फाइव इंटू फोर का ग्रुप बन जाएगा, यानी कि पाँच पाँच का एक ग्रुप बन जाएगा, एक दो तीन चार पाँच इस तरीके से बनेगा। फिर आप देखेंगे तीन दो पाँच एक ये बन गया, फिर आप देखेंगे तीन दो पाँच, पाँच पाँच के चार ग्रुप बन गए। अब यहाँ पे देखो कोई भी आपको ऐसा नहीं लग रहा होगा कोई भी रिपीट हो रहा है, लेकिन ये टाइप मैंने पहले ही बताया है, SSC CGL में पूछा गया था, लेटेस्ट है, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे हर जो ग्रुप बनाया है उसका पहला अल्फ़ाबेट देखें, यहाँ एस है, फिर एस के बाद यहाँ टी आ गया, और टी के बाद यहाँ यू आया है, और यू के बाद भी आया है, तो एस टी यू भी इस तरीके से रिपीट हो रहा है। और बाकी इन पहले वाले अल्फ़ाबेट को छोड़ के बाकी अल्फ़ाबेट को आप देखोगे जो चार हैं ये आपके सेम है। आप देखो यहाँ एल ओ क्यू लास्ट में क्यू है, यहाँ भी क्यू है, यहाँ भी क्यू आएगा, तो इस तरीके से आप इसे क्यू लिख देंगे तो एल ओ जेड क्यू, जो एल ओ जेड क्यू है ये रिपीट हो रहा है, तो आप देखेंगे एल ओ जेड क्यू यहाँ आ जाएगा, एल ओ जेड क्यू यहाँ आएगा, एल ओ जेड क्यू यहाँ आ जाएगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एल Z L Z Q, ये इसका आंसर हो जाएगा जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। ये पैटर्न मैंने पहले भी बताया, आपको ध्यान में रखना चाहिए। अगर नया पैटर्न आपको लगता है तो इसे नोट कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या रिपीट हुआ है, जो इनका पहला अल्फ़ाबेट है एस के बाद टी आया है हर ग्रुप का, फिर यू है, फिर वी है, और बाकी एल ओ जेड क्यू जो है ये आपका रिपीट हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से कर सकते हैं, या आपको ऐसे नहीं करना है तो आप ये देख लें, ग्रुप नहीं बनाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऑप्शन पुट करने पड़ेंगे। अब यहाँ पे पहला ऑप्शन है तो आपको आंसर आ जाएगा। जैसे पहला ऑप्शन आपने पुट किया, यहाँ पे एल आया, फिर आप देखेंगे जेड, फिर एल, फिर जेड और लास्ट में क्यू। अब इसके बाद आपको देखना होगा कि क्या सीरीज रिपीट हो रही है। आपको ये दिख रहा होगा एल ओ जेड क्यू सब में आ रहा है, ठीक है, एक को छोड़ के L O Z Q repeat हो रहा है, L O Z Q, L O Z Q, और जो ये हैं ये एस टी यू वी इस तरीके से है, ठीक है। अगर ये ऑप्शन अगर आपका लास्ट में आ जाता है तो तब आपको टाइम लग सकता है, तो इस तरीके से आप करना जैसे आपको कंफर्टेबल होता है। और इससे पहले रिपीटेड सीरीज के मैंने कई सारी वीडियो बनाई हुई हैं जिसमें ये टाइप ऑलरेडी पहले पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, ये जो क्वेश्चन है ना ये बहुत बार पूछा गया है। इस शिफ्ट में छः से सात क्वेश्चन इसमें पूछे गए। आसान क्वेश्चन है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है कुछ जो नया आपको बताना हो, बस आप इसमें ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करेंगे वो मैं पहले भी बता चुका हूँ, अभी भी आपको बताऊंगा। जैसे आप देखें अगर डिवाइड वाला साइन होता है ना, आप डिवाइड वाले साइन पर हमेशा गौर करें। अब देखो अगर पहला ऑप्शन आप देखोगे तो यहाँ पर आप देखोगे सेकेंड में इक्वल टू है, यानी कि बयालीस के बाद प्लस आना है, फिर चार, फिर इक्वल टू आना है। तो आप देखो ये जो नंबर आ रहा है, ये जो नंबर क्या है, ये आपका पॉइंट में नंबर नहीं आ रहा है, ठीक है, पूरा होल नंबर आ रहा है, बयालीस चार छियालीस आ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ डिवाइड को देखोगे तो डिवाइड क्या है सेकंड लास्ट में, तो यहाँ पे आप देखोगे उनतीस डिवाइड सिक्सटी आएगा। अब क्या ये इसे डिवाइड कर पाएगा? नहीं डिवाइड कर पाएगा। इससे पहले आपका मल्टीप्लाई भी है। अब इससे पहले अगर आप मल्टीप्लाई भी लगाते हैं तो ये कैसे बन जाएगा, तीन इंटू उनतीस बट्टे साठ, तीन से तो डिवाइड हो जाएगा साठ, लेकिन फिर भी आपका यहाँ पे पॉइंट में आएगा, तो पॉइंट में आएगा तो ये ऑप्शन होगा नहीं, तो इसे आपको चेक नहीं करना है। मैंने आपको बताया है डिवाइड वाले को आप ऐसे ही देखेंगे। आप देखें अगर पॉइंट में आपका आ रहा है और इक्वल टू के यहाँ पे होल नंबर्स हैं तो आपको इसे चेक नहीं करना है, ठीक है। इसी तरीके से आप सेकंड ऑप्शन को भी यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब ऑप्शन पहले आपको वही चेक करना है क्योंकि इस क्वेश्चन में आप ऑप्शन से ही जाएंगे, ठीक है, और कोई तरीका नहीं है। तो सेकंड में आप देखेंगे यहाँ पे बयालीस प्लस चार है और इसके बाद डिवाइड आ गया। अब डिवाइड सिक्सटी नाइन आ गया तो यहाँ भी आप देखेंगे डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, ये पॉइंट में यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, पॉइंट पे यहाँ पे आ रहा है, तो इसे आप बाद में चेक करेंगे। और आगे यहाँ कहीं इक्वल टू इक्वल टू के बाद माइनस इंटू प्लस है तो कहीं माइन पॉइंट में आएगा नहीं, ठीक है, आप देख सकते हैं, तो इसे भी आपको चेक नहीं करना है, ठीक है। इसी तरीके से आप थर्ड ऑप्शन भी देख सकते हैं, ठीक है, थर्ड ऑप्शन, तो यहाँ से ऑप्शन एलिमिनेट होंगे तो आपका समय ऐसे ही बचेगा, ऐसे ही आपको करना है। बाकी इसमें कुछ ऐसा है नहीं, कुछ ऐसे लॉजिक लगाने वाला नहीं है, सिंपल से आपको पुट करके देखना है और इक्वेशन बैलेंस करती है। तो आप देखो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर आप लगा के ट्राई कर सकते हैं, फिर भी मैं बता देता हूँ, आगे जो क्वेश्चन आएंगे उसे आप खुद से कर लेना, ठीक है। इंटू फोर है, माइनस सिक्सटी नाइन है, फिर इक्वल टू आपका थ्री है, फिर into twenty nine plus sixty और यहाँ पे डिवाइड फाइव है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये चार दूनी आठ, चार चक्को सोलह, एक सौ अड़सठ, सिक्सटी नाइन हो गया, तो ये नाइन्टी नाइन आ जाएगा। और इधर आप देखेंगे कितनी बार जाएगा, बारह पंचे साठ, बारह बार चले जाएगा और ये आपका तीस तिया नब्बे होता है, तीन एट्टी सेवन आ जाएगा। एट्टी सेवन ये आप देख सकते हैं सात दो नौ आठ एक नौ, नाइन्टी नाइन बराबर आ गया, तो ये आपका सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन भी देखें, ये भी इसी तरीके से दिया हुआ है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे ऐसे ही आपको करना है। अगर आप यहाँ पे पहला ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं सोलह गुणा चार भागा आठ है। अब देखो यहाँ पे डिवाइड है तो यहाँ पे पूरी पूरी बार डिवाइड हो जा रहा है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो आप इसे आगे चार दूनी आठ इस तरीके से कर सकते हैं, माइनस है फिर माइनस दस प्लस दो इक्वल टू चौबीस। इस तरीके से तो आप देखें चार दूनी आठ ये बराबर नहीं आ रहा है, ये ऑप्शन होगा नहीं। सेकेंड ऑप्शन भी आप देखेंगे तो यहाँ पे डिवाइड है, सेकेंड में चार बट्टे आठ और इससे पहले माइनस है, तो यहाँ भी कहीं ना कहीं पॉइंट आ जाएगा। और आप देख सकते हैं लास्ट में इक्वल टू है और इक्वल टू के बाद आपका चौबीस है, तो आपको पूरा होल नंबर चाहिए, तो पॉइंट में नहीं चाहिए, तो इस ऑप्शन को आप चेक नहीं करेंगे। तो इसी तरीके से आप थर्ड ऑप्शन चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहले डिवाइड है तो चार आ जाएगा, गुणा आठ है तो बत्तीस हो जाएगा, माइनस दस प्लस दो इक्वल टू चौबीस है। तो आप देखोगे आठ चक्को बत्तीस, बत्तीस में से आप देखोगे कितना गया, बत्तीस में से दस बाईस प्लस दो चौबीस हो जाएगा। तो ये आपका बराबर आ रहा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसे आप करेंगे, आप देखें ऑड वन आउट का क्वेश्चन है, सभी को पता है, इसमें आपको इंग्लिश हिंदी की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बता भी देता हूँ ये ऑड वन आउट का है। यहाँ पे तीन, तीन ऑप्शन में ऐसा होगा, पैटर्न रिपीट एक पैटर्न होगा, एक ऑप्शन में वो पैटर्न आपका नहीं होगा, ठीक है। तीन ऑप्शन जो होंगे किसी तरीके से एक समान होंगे, एक आपका अलग होगा, तो वही पेयर आपको ढूंढना है। अब देखते ही आपको समझ में आ जा रहा होगा ये सारे आपके स्क्वायर हैं, ठीक है, स्क्वायर हैं। आप देखो पहले ऑप्शन में क्या पैटर्न हो सकता है, अगर अठारह में से आप क्या करें, अठारह में से आप तीन माइनस करें, उसका स्क्वायर कर दें तो आपको कितना मिलता है, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस। इसी तरीके से आप उन्नीस में से तीन माइनस कर दें, उसका स्क्वायर कर दे तो आपको क्या मिल जाएगा, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन। और यहाँ भी आप देखेंगे सत्रह में से तीन माइनस करेंगे तो आपको कितना, चौदह मिलेगा, चौदह का स्क्वायर आपका वन नाइन्टी सिक्स होता है, जबकि इस ऑप्शन में चौदह में से तीन माइनस करेंगे इलेवन आएगा, इलेवन का स्क्वायर यहाँ पे वन ट्वेंटी वन होना चाहिए था, जबकि वन सिक्सटी नाइन है। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट सेकंड फोर्थ ऑप्शन एक पैटर्न है, ये अलग हो गया, ये इसका आंसर हो गया। या आप ऐसे बोल रहे हैं कि दो सौ पच्चीस का हमने क्या किया, अंडर रूट किया तो पंद्रह आया, पंद्रह में तीन ऐड किया तो हमें सेकेंड नंबर अठारह मिल गया, ठीक है। इस तरीके से आप सारे ऑप्शन में बोल सकते हैं। तो ऑड कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फिर से आपका मिरर इमेज का, तो आपको पता है सबसे पहले डब्लू बनेगा, मिरर के सामने जो है वो सबसे पहले बनेगा, ठीक है। आप लेफ्ट राइट में भी देख सकते हैं, मिरर इमेज में क्या होता है, जो राइट वाला होता है वो लेफ्ट हो जाता है, यानी कि यहाँ पे लेफ्ट में डब्लू पहले आएगा और मिरर के सामने वाली चीज़ सबसे पहले आएगी, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। उसके बाद आप देखें डब्लू के बाद आप देखें लास्ट में एच है, लेकिन इस ऑप्शन में यहाँ पे एच नहीं है, ठीक है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, इसे देखें किस तरीके से आप करेंगे।
दो सौ छियासी, तीन सौ तीन, तीन सौ बीस नंबर आसपास है, तो हम गैप देख लेते हैं, चार सौ बाईस, पाँच सौ सात। अब देखें दो सौ छियासी से तीन सौ तीस चौदह का गैप है, सॉरी सत्रह का गैप है, ठीक है, चौदह तीन सौ हो गया और तीन सत्रह, यहाँ पे सत्रह का गैप है। नेक्स्ट में आप देखें यहाँ भी सत्रह का गैप है और यहाँ पे आप देखें यहाँ पे कितने का गैप है, तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा पचास बीस सत्तर इक्यावन का गैप है। नेक्स्ट में आप देखें यहाँ पे उनतीस और बाईस, यहाँ पर भी इक्यावन का गैप है। तो आप देख सकते हैं, ये देखते ही आपको समझ में आ गया होगा, पहले सत्रह सत्रह फिर इक्यावन, तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे सत्रह से सत्रह गए तो यहाँ पे जीरो ऐड है। फिर यहाँ आप कहेंगे तो आपका कितना चौंतीस ऐड है, ठीक है। फिर यहाँ पर भी आप देखो प्लस जीरो है। नेक्स्ट में फिर से चौंतीस ऐड होगा तो यहाँ पे आप गैप भी देख सकते हैं, चार एक पाँच और पाँच तीन आठ, पिचासी का गैप है। तो नेक्स्ट में भी आपका क्या होना चाहिए, यहाँ से जीरो ऐड होके पिचासी का गैप होना चाहिए। तो आप देखेंगे सात पाँच बारह की दो और आठ और पाँच कितना हो जाएगा, सॉरी सात पाँच बारह दो एक आठ एक नौ हो जाएगा यहाँ पे, और ये पाँच, पाँच सौ बयानबे इसका आंसर होगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया किस तरीके से पैटर्न है, सत्रह सत्रह इक्यावन इक्यावन पिचासी पिचासी का गैप है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे क्या लॉजिक होगा, ठीक है। सैंपल को किस तरीके से लिखा गया आप देखें, S A M P L E, sample को लिखा गया है R Y J L G Y. आप देखो एस से आर गया, इनकी पोजीशन आपको याद होनी चाहिए, तो एस से आर गया माइनस वन किया है, ए से वाई गया माइनस टू किया है, एम से जे गया माइनस तीन किया है, इनकी पोजीशन पी से एल गया तो आप कहोगे माइनस चार है, और यहाँ पे एल से जी माइनस पाँच है, और यहाँ पे माइनस छः। तो इस तरीके से आपका पहले वाले में माइनस वन, फिर minus two, minus three, minus four, minus five हो रहा है। मैपल में भी आप चेक कर सकते हैं। मैं सीधे पीपल को करके बता देता हूँ, P E O P L E. आप देखें पहले में माइनस वन होगा तो यहाँ पे ओ आना चाहिए, तो ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट। दूसरे में माइनस टू होगा तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, सी आना चाहिए, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट। और आप यहाँ पे लास्ट में देख सकते हैं, सीधे लास्ट में चेक कर लीजिए। आप बताओ यहाँ पे छः हैं तो यहाँ पे माइनस छः होगा तो ई में से छः जाएगा तो लास्ट वाई होना चाहिए, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा। पैटर्न आप देख सकते हैं, एग्जाम में आपको ऐसे ही करना है, तो आपको सारा करके देखना नहीं है, ऐसे लिखना भी नहीं है। आप सीधे पीपल से देखेंगे, माइनस वन करेंगे और लास्ट में देखेंगे, आपको पता है ई से माइनस छः होगा तो वाई आएगा, तो सीधे आपके ये ऑप्शन आपके एलिमिनेट ही हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको वहाँ पे देखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें यहाँ पे क्या है, डी से ए गया, डी से ए गया तो आप बोलेंगे यहाँ से माइनस तीन हुआ है, ठीक है, पहले अल्फ़ाबेट की बात कर रहे हैं। फिर यहाँ पे आप देखें यू से आर गया तो यहाँ भी आपका माइनस तीन हुआ है, तो यानी कि ए से यहाँ पे जाएंगे तो माइनस तीन होगा। ए से माइनस तीन करेंगे तो आपका क्या आएगा, ए के बाद छब्बीस से स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि पहला एक्स आएगा। तो ये दोनों ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। उसके बाद आप देखोगे आर से बी गए, आर से बी गए तो आपको कितना मिलेगा, आर आपका अट्ठारह होता है, बी में जाना है तो आप आर के बाद उन्नीस आएगा, फिर बीस छब्बीस तक जाएंगे, फिर आप कहाँ पे जाएंगे, बी पे जाएंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे कितना आप प्लस कर रहे हैं, ठीक है, प्लस आप कर रहे हैं छः दो आठ दो दस, ठीक है, तो यहाँ पे आप दस कर रहे हैं, ठीक है, दस प्लस कर रहे हैं तभी आपको क्या मिल रहा है, तभी आपको बी मिल रहा है। तो दूसरे वाले में प्लस दस कर रहे हैं। इसी तरह बी से प्लस दस करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, बी आपका क्या होता है, दो होता है, प्लस दस करेंगे तो बारह, तो यहाँ पे एल आना चाहिए। तो थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आप आगे भी इसे देखें, बी से एफ गए हैं तो प्लस दस किया हुआ है, तो इस तरीके से आपका सेकंड में आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे बी से के, ठीक है, देखने की ज़रूरत नहीं, फिर भी आप देख लें। बी से के गए हैं तो आप यहाँ पे कहेंगे बी से के, बी की पोजीशन दो होती है, इलेवन पे जाना है तो प्लस नाइन किया हुआ है। फिर आप देखें बी के से प्लस नाइन करेंगे तो बीस टी आ जाना चाहिए, ठीक है, इस तरीके से आगे भी बढ़ रहा है। तो यानी कि पहले अल्फ़ाबेट में आपका क्या हुआ, माइनस तीन हुआ है। दूसरे अल्फ़ाबेट में यहाँ पे क्या हुआ है, माइनस प्लस दस हुआ है, ठीक है, प्लस दस कर रहे हैं, ठीक है, आप देख सकते हो बी में दस करेंगे बारह हो जाएगा। और तीसरे में आपका क्या हुआ है, बी से के गए हैं तो आपका माइनस नाइन हुआ है, ठीक है, बी से आपका के minus sorry plus nine, plus nine हुआ है। और लास्ट वाले में आप देखेंगे जेड से एक्स गए हैं तो माइनस दो हुआ है, और यहाँ पे एक्स से माइनस दो करेंगे तो आपका क्या आएगा, बाईस, तो एक्स एल टी भी आ जाएगा, जो कि आपका फोर्थ थर्ड ऑप्शन। तो आप देख सकते हैं ये हर अल्फ़ाबेट में इस तरीके से माइनस तीन प्लस दस प्लस नाइन माइनस दो आपका हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन को आप खुद ही कर लेना, इसमें कुछ ऐसा है नहीं, मैंने पहले भी आपको बताया। आप देखो इक्वल टू आपका यहाँ है तीसरे नंबर पे, तो यहाँ आपको क्या मिलने वाला है, यहाँ पे आपको पूरा होल नंबर मिलने वाला है। और यहाँ डिवाइड लास्ट में तो चार डिवाइड नहीं करेगा उन्नीस को, तो पॉइंट में आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको ऑप्शन ये चेक नहीं करना है, ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट करने हैं। तो आप फोर्थ ऑप्शन को यहाँ पे चेक करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखें किस तरीके से यहाँ पे किया गया है। W O R T H को लिखा है जेड आर आर डब्ल्यू के। तो यहाँ पे देखें क्या आपका क्या है, डब्ल्यू से जेड गया प्लस तीन है, ओ से आर गया प्लस तीन है, आर को आर ही लिखा है प्लस जीरो किया है, आप बोल सकते हैं। टी से डब्ल्यू गया प्लस तीन है, एस से के गया प्लस तीन है, यानी कि सब में प्लस तीन है और आपका बीच वाले को सेम लिखा गया है एफ ए आई टी एच. तो इसे आप देखेंगे एफ से आप प्लस तीन करेंगे तो छः तीन नौ होता है, यानी कि आई होगा, और सीधे आपका थर्ड ऑप्शन है। बाकी आपको चेक करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि पैटर्न आपने यहाँ पे निकाल दिया, फिर भी आप टाइम है तो आप इसे चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखें, इसे भी आप खुद ही सॉल्व करेंगे जैसे मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो यहाँ पे देखें बेड बेडरूम घर है, तो आप देखेंगे सबसे पहले घर होगा, घर के अंदर क्या होगा, आपका बेडरूम होगा, और बेडरूम के अंदर आपका बेड होगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, यहाँ पे आपको बताना है उस विकल्प आकृति का चयन कीजिए जिसमें दी गई आकृति उसके भाग के रूप में सन्निहित है। तो यहाँ पे आपको एम्बेडेड फिगर का क्वेश्चन है, आपको ये बताना है कि किसमें ये फिगर आपका एम्बेडेड है। तो आप देखेंगे ये आपको ऑप्शन फर्स्ट ही नजर आएगा, यहाँ पे आप इस तरीके से देख सकते हैं, यही आपको बनाना है, ठीक है। आप ये देखेंगे ये ऐसे गया हुआ है, ये आपका फिगर है। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड में आपको कहीं दिख नहीं रहा है, इस तरीके से बना हुआ। इसी तरीके से आप देखेंगे फोर्थ में भी आपको नहीं दिखेगा, ठीक है, आप देख सकते हैं, अगर आप बोल भी दें ऐसा है तो बाकी चीज़ नहीं है जो आगे को गया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट में भी आपको नहीं दिखा, पहला ही ऑप्शन इसका आंसर है, ऐसे ही चेक करना है। ये है आपका मिरर इमेज का क्वेश्चन है। तो मिरर इमेज में पहले आपको पता है कि यहाँ सबसे पहले पाँच बनेगा, पाँच बनेगा, लेकिन आपका जो सेकेंड ऑप्शन है, सेकेंड ऑप्शन में देखो पाँच बिल्कुल उल्टा बन गया है। ठीक है, यानी कि टॉप और बॉटम वाला है। टॉप और बॉटम तब होता है वाटर इमेज के केस में होता है। ठीक है, पहले ही बता चुका हूँ। तो ये आपका बनेगा नहीं। ठीक है, जो यहाँ पे आपका नीचे वाला बॉटम वाला हिस्सा ये टॉप में चले गया, ये जब मिरर ऐसे रखा होता है तब बनता है। ठीक है, तो ये आपका बनेगा नहीं, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आपका फोर्थ ऑप्शन भी ये एलिमिनेट हो जाएगा। यहाँ भी आप देख सकते हैं ये आपका ऊपर साइड बना हुआ है, टॉप बॉटम नहीं होगा। उसके बाद आप ये देखेंगे फाइव दोनों में सेम है, सेवन आप देख सकते हैं यहाँ पे सेवन देखेंगे तो सेवन में यहाँ पे सेवन का जो ये वाला हिस्सा है, टॉप वाला हिस्सा, ये यहाँ बॉटम में चले गया। ये आपका जब मिरर सामने होगा तो मिरर इमेज में नहीं होगा, वाटर इमेज में होता है, तो ये भी आपका होगा नहीं। तो बचा क्या, फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखें, अमाउंट को माउंट लिखा गया, यानी कि ए आपका गायब कर दिया जब यहाँ गए हैं, और इसी तरह ब्रिज में यहाँ पे बी गायब कर दिया, तो यहाँ पे बी गायब कर देंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, राइट बचेगा, तो आर आई जी एच टी इसका आंसर हो जाएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन है। ये क्वेश्चन आपको खुद करना है, मैंने बता दिया कैसे करना है, फोर्थ आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इसे आप करें, एनालॉजी का क्वेश्चन है। एनालॉजी में आपका क्या करना है, उस विकल्प का चयन करें जो पांचवी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरी संख्या पहली से है और चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है, यानी कि इनके बीच में आपको रिलेशन बताना है। अब आप देखो बावन रेशियो पाँच दिया गया तो पाँच से बावन पे जाना है, तो मैं किस तरीके से जा सकता हूँ, मैंने पहले ही बताया, बड़ी संख्या में जाना है, मल्टीप्लाई करके आप जा सकते हैं, स्क्वायर क्यूब करके जा सकते हैं। अब देखो यहाँ पर मैं स्क्वायर से सोचूंगा, मुझे बावन चाहिए तो मैं क्या करूँगा, ठीक है, पाँच का स्क्वायर करूँगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है, पच्चीस का डबल किया पचास, पचास में दो जोड़ दिया तो मुझे क्या मिल गया, बावन मिल गया। ठीक है, समझ में आया। इसी तरीके से मैं यहाँ पे सौ और सात में भी सेम पैटर्न होना चाहिए, तो मैंने क्या किया, पहले सात का स्क्वायर किया और उसका डबल किया उनपचास, उनपचास दूनी अट्ठानबे होता है, ठीक है, सात का स्क्वायर उनपचास दूनी अट्ठानबे प्लस दो ऐड किया तो मुझे हंड्रेड मिल गया। ठीक है, तो आप देखो दोनों में आपका सेम पैटर्न लगाया है तो यही पैटर्न यहाँ लग जाएगा। तो यहाँ पे एक सौ चौंसठ है, या तो आप यहाँ पे क्या मान लीजिए, एक्स मान लीजिए, ठीक है, एक्स का स्क्वायर करेंगे, उसका डबल करेंगे, उसमें दो आप ऐड करेंगे तो आपको क्या मिलना चाहिए, वन सिक्सटी फोर मिलना चाहिए। या आप सीधे ऑप्शन से ही समझ जाएंगे, यहाँ पे नौ होगा, नौ का स्क्वायर करेंगे इक्यासी, इक्यासी का डबल करेंगे एक सौ बासठ प्लस दो, एक सौ चौंसठ हो जाएगा। नहीं तो आप ऐसे कर लीजिए, तो यहाँ आप देखेंगे एक्स यहाँ कितना हो जाएगा, एक सौ बासठ हो जाएगा, और यहाँ एक्स स्क्वायर इक्वल टू इक्यासी होगा और एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, जो कि आपका सेकंड ऑप्शन है। ठीक है, सभी को समझ में आ गया, या ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो रिवर्स प्रोसेस में भी जा सकता है, बावन से पाँच में भी जा सकता है। आप ये बोल सकते हैं बावन में से दो घटाया तो हमें कितना मिला, पचास मिला।
और पचास का हाफ कर दिया और इसका अंडर रूट कर दिया तो ये आपका कितना मिल जाएगा, पाँच मिल जाएगा। इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं रिवर्स में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आपको बताना है दी गई आकृति में कितने वर्ग हैं। अब आपको फिगर दिख रहा होगा, जब आपको पता है इस टाइप का फिगर होता है तो इसमें मैंने आपको पहले ही बताया है इसमें आपके कितने वर्ग होते हैं। वर्ग का मतलब चारों भुजाएं आपकी सेम होनी चाहिए, स्क्वायर। तो यहाँ पे कैसे निकालते हैं, ये वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, इस तरीके से निकालते हैं। तो यहाँ पे आप देखें वन का स्क्वायर वन प्लस टू का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, तो नौ एक दस चार चौदह, चौदह तो सिर्फ इस फिगर में हो गए, ठीक है। ये फिगर आपका खत्म हो गया। बाकी स्क्वायर कौन कौन से हैं, एक स्क्वायर आपको ये दिख रहा होगा और एक स्क्वायर आपको इसके बाहर से दिख रहा होगा। इसी तरीके से इस फिगर में भी है, तो टोटल चार है, तो चौदह प्लस चार कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है अंग्रेजी शब्दकोश में दिखाई देंगे, ये आपको बताना है, ये आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, इसमें कुछ ऐसा बताने वाला है नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आप देख भी सकते हो डी आई एस, आपको पता है तीन और दो में से पहला आएगा, तो D I S D I S same है, तो यहाँ पे सी है यहाँ पे ई है, तो पहले सी आता है तो D I S C U, इस तरीके से आपका थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डिटेल्स को ऐसे लिखा गया, आपको बताना है कि फॉर्मूला को कैसे लिखेंगे। तो आप देखो जो अल्फ़ाबेट यहाँ यूज हुए हैं वही अल्फ़ाबेट यहाँ भी है, तो यानी कि क्रॉस पैटर्न होगा, सिंपल सा है। तो यहाँ पे आप देखें कैसे करेंगे, D E T A I L S, इसे लिखा गया है T E D A S L I. आप देखेंगे ये लिखा गया है डी को ऐसे क्रॉस में, टी को क्रॉस में, ई को ए को ए लिखा गया है और ये आपस में क्रॉस में इस तरीके से पैटर्न है, सिंपल पैटर्न है। फॉर्मूले को भी आप ऐसे ही लिख देंगे, ये आपका हो जाएगा आर एफ ओ, यहाँ एम आ जाएगा, यहाँ ए एल यू, तो R O F M A L U हो जाएगा, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया। या आप बोल सकते हैं कि इन तीनों को रिवर्स में लिखा है, इन तीनों को रिवर्स में लिखा है, बीच वाले को सेम लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ये भी आपका मैथमेटिकल साइन वाला क्वेश्चन है, इसे आप खुद से कर लेंगे, ठीक है। तो ये सेकेंड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। सेम क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं मैथमेटिकल साइन वाले कितने क्वेश्चन हैं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये आसान है, ठीक है, आसान तो हैं, मतलब इसमें कुछ सोचना नहीं है, लेकिन टाइम टेकिंग ज़रूर होते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया है कैसे आपको ऑप्शन एलिमिनेट करने हैं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि ये मैथमेटिकल साइन वाले हैं तो आसान है, क्योंकि इसमें टाइम लगता है, क्योंकि हर ऑप्शन आपको चेक करना पड़ता है, ठीक है। कई लोग थर्ड ऑप्शन से करते हैं, लास्ट से करते हैं, उन्हें लगता है कि थर्ड या थर्ड और सेकंड ऑप्शन ज़्यादातर होता है, इस तरीके से करते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। आप देख भी रहे होंगे। तो आपको कैसे एलिमिनेट करने हैं ऑप्शन, कैसे कम टाइम लेना है, वो मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो ये दो आप कर सकते हैं क्वेश्चन।
लास्ट क्वेश्चन है मिरर इमेज का, तो आपको पता है सबसे पहले डी बनेगा, सब में डी है। उसके बाद आपको पता है, उसके बाद आपका डी के बाद एफ बनना है, तो एफ किस तरीके से बनेगा, आप एफ है तो ये तो होगा नहीं क्योंकि इसमें एफ जो है बॉटम में चले गया, तो ये आपका बॉटम में नहीं जाएगा, ये होगा नहीं, ये भी होगा नहीं, इन दोनों में से एक होगा। यहाँ पे आप देखें 9 आप एफ सेम है दोनों में, फिर उसके बाद आपका नेक्स्ट 9 भी सेम है, फिर आपका 5 भी सेम है, बी भी सेम है, लेकिन आपका जो लास्ट में है वो पी सेम नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे पी आपका बॉटम में इस तरीके से बन गया, तो ऐसे नहीं बनना है, ये आपका ऐसे बनना था, ठीक है, मिरर इमेज में। तो ये आपका आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। तो यहाँ पे ये शिफ्ट भी ख़त्म होती है। तो इसमें आपने देखा होगा मिरर इमेज के आपके 3-4 क्वेश्चन, मैथमेटिकल साइन के भी आपके 6 से 7 क्वेश्चन, तो 10 क्वेश्चन तो आपके इनके ही पूछे गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप कुछ पता नहीं है एसएससी का, आप देख भी रहे हैं किसी के तो एकदम से 6-7 क्वेश्चन पूछ ले रहे हैं, और जो मैथमेटिकल साइन है वो थोड़ा टाइम टेकिंग है ही। तो ये शिफ्ट भी यहाँ पे ख़त्म होती है, ठीक है। बाकी आप अपनी प्रैक्टिस भी करते रहें, ठीक है। तो इसे यहीं पे समाप्त करते हैं, और बाकी अपना शेयर ज़रूर करना वीडियो को, ठीक है, शेयर ज़रूर करें, ठीक है, दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने स्टडी ग्रुप में आप शेयर करें, तो सपोर्ट ज़रूर करें। Thank you.